हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि किलोग्राम के प्रश्न को किस तरह से हल किया जाता है। तो देख सकते हैं यहाँ पर एक प्रश्न है, तीन के जी का दाम तीन सौ साठ रुपये है, तो पाँच के जी साढ़े तीन सौ ग्राम का दाम कितना होगा। देखिए इस प्रश्न को हल करने के लिए हम लोग सीखेंगे। यहाँ पर देखिए प्रश्न में दिया हुआ है तीन के जी का दाम कितना है, वह देखिए तीन सौ साठ रुपये। तो आपको सबसे पहले लिखना है। लिखने के बाद आपको सबसे पहले यह पता करना है कि एक के जी का दाम कितना होगा। देखिए एक के जी का दाम को निकालने के लिए आपको तीन से भाग लगाना है तीन सौ साठ में। तो चलिए अब हम लोग तीन सौ साठ में तीन से भाग लगाते हैं। तीन से तीन को काटें, यह कटेगा एक बार में। तीन से छः को काटें, यह कटेगा दो बार में। इसके अंत में जीरो है तो इसके अंत में जीरो लग जाएगा, यानी एक के जी का दाम कितना हो जाएगा, वह हो जाएगा एक सौ बीस रुपये। देखिए जैसे ही एक के जी का निकल जाएगा, सबसे पहले आपको पाँच के जी का निकालना है। तो पाँच के जी का निकालने के लिए जो यह एक सौ बीस आया है, इसमें आपको पाँच से गुना कर देना है। पाँच से गुना करें जीरो में, यह होगा जीरो। पाँच से गुना दो में करें, यह होगा दस का जीरो हासिल एक। पाँच से गुना एक में करें, यह होगा पाँच और एक था हासिल तो यह हो जाएगा छः, यानी पाँच के जी का दाम कितना हो जाएगा, वह हो जाएगा छः सौ रुपये। अब देखिए यहाँ पर साढ़े तीन सौ ग्राम का दाम को निकालना बाकी है। तो देखिए साढ़े तीन सौ ग्राम का दाम को निकालने के लिए आपको सबसे पहले सौ ग्राम का दाम को निकालना होगा। देखिए सौ ग्राम का दाम को निकालने के लिए जो यहाँ पर एक के जी का दाम होता है, इसमें आपको दस से भाग लगाना है। सौ ग्राम का दाम को निकालने के लिए जो एक के जी का दाम होता है, उसमें हमेशा दस से भाग लगाया जाता है। एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, एक से बारह में भाग लगाएं, यह लग जाएगा बारह बार में। देखिए सौ ग्राम का दाम कितना निकल करके आ गया, वह आ गया बारह रुपये। यहाँ पर देखिए प्रश्न में था साढ़े तीन सौ ग्राम का, तो सबसे पहले हम लोग निकालेंगे तीन सौ ग्राम का, इसके बाद निकालेंगे पचास ग्राम का। देखिए तीन सौ ग्राम का निकालने के लिए यह जो सौ ग्राम का दाम आया है, इसमें आपको तीन से गुना करना है। बारह से गुना तीन में करें, यह हो जाएगा छत्तीस रुपये, यानी यह जो छत्तीस आया यह केवल तीन सौ ग्राम का है। अभी भी देखिए यहाँ पर पचास ग्राम का दाम को निकालना बाकी है। देखिए पचास ग्राम का दाम को निकालने के लिए आपको लिखना है पर पचास ग्राम, और पचास ग्राम का दाम जो होता है वह होता है सौ ग्राम का आधा, यानी बारह रुपये है तो इसका आधा हो जाएगा छः रुपये। यानी देखिए यहाँ पर हो गया पचास ग्राम और यहाँ पर यह जो छत्तीस है यह है तीन सौ ग्राम का, यानी यह दोनों मिला करके यह हो जाएगा साढ़े तीन सौ ग्राम का, और यह जो छः सौ है यह है पाँच के जी का। तो आपको यह सभी संख्याओं को आपस में जोड़ना है, यानी छः सौ छत्तीस और छः को। छः और छः को जोड़ें, यह होगा बारह का दो हासिल एक, तीन और एक था हासिल तो यह हो जाएगा चार। और यहाँ पर देखिए छः, यानी पाँच के जी साढ़े तीन सौ ग्राम का दाम कितना हो जाएगा? वह हो जाएगा छः सौ बयालीस रुपये। तो चलिए अब हम लोग दूसरा प्रश्न को हल करते हैं। तो देख सकते हैं पर दूसरा प्रश्न है, पचास ग्राम का दाम दो रुपये है तो दस के जी का दाम कितना होगा? देखिए यह प्रश्न को हल करना बिल्कुल आसान है। सबसे पहले देखिए यहाँ पर दिया हुआ है पचास ग्राम का दाम कितना है, वह है दो रुपये। तो आपको सबसे पहले लिख लेना है। इसके बाद आपको निकालना है सौ ग्राम का दाम। सौ ग्राम का दाम जो होता है वह पचास ग्राम का दो गुना होता है, यानी पचास ग्राम का दो रुपये है तो सौ ग्राम का दाम कितना होगा, वह हो जाएगा चार रुपये। अब आपको यहाँ से एक के जी के दाम को निकालना है। एक के जी का दाम को निकालने के लिए जो सौ ग्राम का दाम होता है इसमें आपको दस से गुना करना है। चार से गुना दस में करें तो यह हो जाएगा चालीस रुपये, यानी एक के जी का दाम कितना हो जाएगा, वह हो जाएगा चालीस रुपये। देखिए दस से गुना इसलिए किया जाता है क्योंकि सौ ग्राम के दस बटखारे जो होते हैं वह एक के जी के बराबर होता है। जैसे ही एक के जी का निकल जाएगा, अब आपको देखिए यहाँ पर दस के जी का दाम को निकालना है। दस के जी का दाम को निकालने के लिए यह जो एक के जी का दाम है इसमें आपको दस से गुना कर देना है, यानी चालीस में गुना दस से करें तो यह हो जाएगा चार सौ, यानी दस के जी का दाम कितना हो जाएगा, वह हो जाएगा चार सौ रुपये। तो आप लोग अच्छे तरह से समझ गए होंगे कि जो इस तरह का किलोग्राम का प्रश्न होता है इसे हल कैसे किया जाता है। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को कर दीजिएगा लाइक, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा।